नमस्कार दोस्तों, weekly current affairs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हम देखेंगे दोस्तों 19 तारीख से लेकर के 24 जून तक जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो और उससे जुड़े हुए कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। और ख़ास बात ये मैं बता दूं कि दोस्तों ये रिवीजन क्लास है, ठीक है, तो इसमें आप आंसर खुद ही दे सकते हैं, देख सकते हैं कि आपको ये जानकारी पता थी या नहीं पता थी। तो जो पहला सवाल आ रहा है दोस्तों, आपसे पूछा जा रहा है कि पांच नेशंस जो नॉन परमानेंट मेंबर सेलेक्ट हुए हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, तो यहाँ पे जो पांच मेंबर्स दिए हैं उनमें से कौन सा मेंबर नॉन परमानेंट मेंबर नहीं सेलेक्ट हुआ है, आपको ये बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों केनिया। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल क्या है? यूएन सिक्योरिटी काउंसिल है दोस्तों one of the six principal organs, ठीक है। तो टोटल छः ऑर्गन्स हैं, ठीक है। तो कौन कौन से हैं? तो एक हो गया आपका जनरल असेंबली, ठीक है, दूसरा हो गया आपका, दूसरा हो गया यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा हो गया दोस्तों सेक्रेटेरिएट, सेक्रेटेरिएट, ठीक है, चौथा हो गया आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसको शॉर्ट में आईसीजे भी कहते हैं, और दोस्तों पांचवा हो गया आपका economic and social council, economic and social council, ठीक है, और छठा जो है दोस्तों वो लास्ट है आपका ट्रस्टीशिप काउंसिल, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है क्योंकि आपसे पूछा जाएगा ही बार बार, ठीक है, कि छः ऑर्गन्स होते हैं और छः ऑर्गन्स मैंने आपको बता दिए कि कौन कौन से होते हैं। तो हम बात कर रहे हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की। तो दोस्तों इसकी स्थापना 1945 में ही हुई थी और कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है तो न्यूयॉर्क में है। अब यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल 15 मेंबर्स होते हैं, जिनमें कि पांच परमानेंट होते हैं दोस्तों, पांच परमानेंट और दस जो होते हैं नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं, ठीक है। अब ये पांच परमानेंट मेंबर्स जो हैं दो साल के लिए सिलेक्ट होते हैं, लेकिन हर एक साल चेंज हो जाते हैं। यानी कि इस बार जो सेलेक्ट हुए हैं वो 2022 यानी एक जनवरी से एक जनवरी 2022 से लेकर के 2023 31 दिसंबर 2023 तक ये रहेंगे, ठीक है। और फिर अगले साल क्या होगा, फिर से पांच मेंबर जो है नियुक्त होंगे। इसमें से एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंडिया जो है अपने रीजन में दोस्तों अभी नॉन परमानेंट मेंबर है। इंडिया कौन सा है? Asia Pacific, Asia Pacific region में इंडिया सिलेक्टेड है। पहले वियतनाम था, लेकिन अब यूएई को ऐड किया गया है। जो ये नए पांच मेंबर्स हुए ना, जिसमें कि यूएई भी है, तो ये एशिया के अंदर आता है, एशिया पैसिफिक के अंदर, तो यूएई जो है एशिया के अंदर आता है, तो ये सेलेक्ट हुआ है। अदर रीजन्स कौन कौन से हैं? अफ्रीका है, ईस्टर्न यूरोप है, लैटिन अमेरिका है, कैरेबियन है और वेस्टर्न यूरोप और अदर्स हैं, ठीक है। तो इसमें पांच कंट्रीज अभी सेलेक्ट हुए हैं अलग अलग रीजन्स में, आपको ये याद रखना है। और ये इलेक्शन के थ्रू होता है दोस्तों। टोटल 193 यूएन मेंबर्स हैं, ठीक है, टोटल 193 और इलेक्शन के थ्रू होता है। टू थर्ड मेजोरिटी अगर आपको मिलती है तभी आप क्या कहता है as a non permanent member select होते हैं। और पांच परमानेंट मेंबर कौन कौन है, चलिए मैं चार नाम बता रहा हूं, चाइना, यूएसए, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस, और पांचवा आपको कमेंट सेक्शन बताना है, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको जो इन्फॉर्मेशन दिया होगा ये याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन आता है कि कौन सा स्टेट गवर्नमेंट ने दोस्तों लॉन्च किया है वैदिक एजुकेशन एंड संस्कार बोर्ड, ताकि दोस्तों जो नॉलेज ऑफ संस्कृत और स्क्रिप्चर वेदास हैं उसको फिर से रिवाइव कर लिया जाए। तो ये किया है दोस्तों राजस्थान ने।
अब दोस्तों एक कमेटी बैठी और उन्होंने यहाँ पे फाइनलाइज किया कि क्या करिकुलम होगा इस बोर्ड का, क्योंकि ऑलरेडी दोस्तों राजस्थान में गुरुकुल्स हैं जहाँ पे वैदिक स्क्रिप्चर्स पढ़ाए जा रहे हैं, लेकिन कोई करिकुलम नहीं है। तो ये बोर्ड जब आ जाएगा तो ये करिकुलम फॉलो कर, करवाएगा कि क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कब क्या पढ़ना है। तो काफ़ी अच्छा मूव है दोस्तों हमारे जो कल्चर है स्क्रिप्चर्स का, वेदास का, उसको रिवाइव करने का। अब अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। तो दोस्तों वीज़ा वुडसैट जो कि दुनिया का दोस्तों पहला वुडन सैटेलाइट है जो लॉन्च किया जाएगा इस ईयर के एंड में, ठीक है। तो ये किस एजेंसी के द्वारा, स्पेस एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है दोस्तों यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। ये देख सकते हैं इसका फोटो है दोस्तों, ये बहुत छोटा है दोस्तों, दस इंटू दस इंटू दस सेंटीमीटर का मात्र है, ये एकदम छोटा सा है, आप बोल सकते हैं एकदम मिनी सैटेलाइट रहेगा, ठीक है। तो ये पहला है, इसलिए आपको याद रखना कि पहला वुडन सैटेलाइट है वीज़ा वुडसैट, ठीक है। अब हाँ, थोड़ा सा यूरोपियन इस एजेंसी के बारे में बात कर ले दोस्तों, तो इसकी जो हेडक्वार्टर है वो फ्रांस में है, ठीक है। कहाँ पे है? फ्रांस में है, ठीक है। और खास बात इसकी ये है ना दोस्तों कि इसमें टोटल 22 कंट्रीज जो हैं वो इसके पार्ट हैं, ठीक है। अब इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1975 में हुई थी, यानी कि इसरो से ये नया है दोस्तों, इसरो जो है इससे भी पुराना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। कृषक बंधु नामक स्कीम जो है लॉन्च किया गया है वेस्ट बंगाल सीएम ममता बनर्जी के द्वारा। तो इसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाता है जो फार्मर्स हैं उनको। तो पहले दोस्तों कितना प्रोवाइड किया जाता है वो आपको बताना है, यहाँ पे ऑप्शन है, क्योंकि अब जो है वो दस हज़ार किया जाता है। तो बहुत अच्छा है दोस्तों। तो इसमें क्या है, पहले पाँच हज़ार किया जाता था और अब कितना किया जा रहा है, दस हज़ार रुपये किया जा रहा है। तो बहुत अच्छी बात है कि फार्मर्स का हेल्प हो रहा है और फार्मर्स को जितना हेल्प हो उतना कम है दोस्तों। अगर मान लीजिए बेनिफिशियरी की डेथ हो जा रही है तो उसको, उसके फैमिली को दोस्तों दो लाख रुपए असिस्टेंस भी मिलते हैं। अब सेंट्रल गवर्नमेंट का पीएम किसान योजना, उसके अंदर छः के छः हज़ार रुपये भी दिए जाते हैं, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे ऊपर बढ़ते हैं। ओरेकल सीएक्स प्लेटफॉर्म नामक एक प्लेटफॉर्म जो कि लॉन्च किया गया है किस बैंक के द्वारा, आपको बताना है, association with Oracle and Infosys. अब इसको इसलिए लॉन्च किया गया दोस्तों जो कस्टमर केयर सर्विस है उसको इन्हेंस किया जा सके, तो ये किया गया दोस्तों फेडरल बैंक के द्वारा, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आजकल बहुत ज़्यादा कस्टमर सर्विस को दोस्तों यहाँ पे कॉन्टैक्टलेस बनाया जा रहा है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि जितने भी उनके इशूज़ हैं वो ऑनलाइन ही सॉल्व कर दिया जाए। इसके कारण जो बैंक्स हैं, कंपनीज़ हैं, वो बहुत ज़्यादा कस्टमर केयर सर्विस या ऑनलाइन कस्टमर केयर सर्विस है उस पर ध्यान दे रही है। कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट जिसको कहते हैं सीआरएम शॉर्ट में, ठीक है, जिसके अंदर दोस्तों marketing, sales, customer service, sales, ये सारी चीज़ें जो है देखनी रहती है। तो ओरेकल और इन्फोसिस एक बहुत बड़ी आईटी कंपनी है और ये इस तरह के सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। तो इनके साथ फेडरल बैंक ने क्या किया है, एसोसिएट किया है और इस तरह का कस्टमर केयर सर्विस प्लेटफॉर्म ये लॉन्च कर रहे हैं।
अब थोड़ा सा फेडरल बैंक के बारे में जान जाते हैं। तो दोस्तों फेडरल बैंक की स्थापना जो हुई थी दोस्तों वो 1931 में हुई थी, यानी काफ़ी पुराना बैंक ये है। अब किसके द्वारा हुई थी दोस्तों, तो ये हुई थी केपी हॉर्मिस के द्वारा। किसके द्वारा? केपी हॉर्मिस। अब केपी हॉर्मिस के द्वारा ये कोची में किया गया था, कोची केरला। अब इसमें एक बात ध्यान देने वाली ये है ना दोस्तों कि कोची केरला में इसलिए भी हुआ था और इसके कारण क्या है कि बहुत सारे जो इसके यूज़र हैं, लगभग पंद्रह लाख यूज़र जो हैं या पंद्रह लाख इनके जो खाता धारक हैं वो बाहर में हैं, खासकर गल्फ कंट्रीज़ में। क्योंकि आपको पता होगा कि केरला के काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं दोस्तों गल्फ कंट्रीज़ जैसे कि कुवैत हो गए, दुबई हो गए, इन सब कंट्रीज़ में, इन सब सिटीज़ में काम करते हैं। तो इसलिए पैसे भेजने में ईजी हो, इसलिए बहुत सारे खाता धारकों ने फेडरल बैंक को यहाँ पे चुना है, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर भी कोची केरला में है दोस्तों। और इसके जो एम डी सी ई ओ हैं वो हैं कौन? श्याम श्रीनिवासन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं कि सगुन नामक एक contactless prepaid gift card launch किया गया है एलआईसी के द्वारा किस बैंक के कोलैबोरेशन में, ठीक है। तो ये किया गया है दोस्तों आईडीबीआई बैंक। ये ऑब्वियस भी है कि एलआईसी जो है दोस्तों वो आपको पता ही होगा, वो ओनर है आईडीबीआई बैंक का, तो उनके साथ ही उन्होंने कोलैबोरेट किया, अपने बैंक के साथ ही करेंगे ना, दूसरे बैंक के साथ क्यों करेंगे। तो ये गिफ्ट कार्ड है दोस्तों। अब गिफ्ट कार्ड क्या होता है, एक टाइप का बोल सकते हैं कैशलेस आपका ट्रांजैक्शन बोल सकते हैं या कैशलेस मनी बोल सकते हैं इसको। इसका कुछ अमाउंट होता है, जैसे कि पाँच सौ रुपये है, तो इस पाँच सौ रुपये से आप कुछ भी खरीद सकते हैं, कोई प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, कोई सर्विस खरीद सकते हैं, ठीक है। अब इन जो इन्होंने कुछ पार्टनर्स रखे होंगे, उन पार्टनर्स पर ही आप खरीद पाएंगे, ऐसा नहीं है कि आप कहीं पर भी जाके इसको खरीद सकते हैं, ठीक है। तो गिफ्ट कार्ड जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा चलन में आ रहा है, आपको पता ही होगा कि कैशलेस वेज जो हैं जैसे कि वॉलेट्स वगैरह काफ़ी फेमस हो रहे हैं, इसलिए इसी को मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने अपना एक क्या कहते हैं गिफ्ट कार्ड लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। चलिए अब आईडीबीआई बैंक के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। तो आईडीबीआई का फुल फॉर्म जैसे कि देखने को मिल रहा है industrial development bank of India है। अब इंडस्ट्रियल से समझ में आना चाहिए आपको कि ये जब लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ चौंसठ में एक एक्ट के द्वारा इंडियन गवर्नमेंट के, तो उसमें दोस्तों इसलिए किया गया था कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो अपकमिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ और क्रेडिट्स प्रोवाइड किया जा सके, ठीक है। अब आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया कि एलआईसी की सब्सिडरी है, यानी कि एलआईसी ने इसे खरीद लिया है दोस्तों। आईडीबीआई बैंक दोस्तों प्राइवेट बैंक नहीं है, एक पब्लिक सेक्टर बैंक है, ये ध्यान रखिएगा, बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है। अब इसके जो एम आर कुमार चेयरमैन है दोस्तों, एम आर कुमार चेयरमैन है, और राकेश शर्मा जो है दोस्तों इनके M M D and C O हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा, मुझे लगता है याद ही होगा क्योंकि पूछा जाता है, आपका रिवीजन हो गया होगा। चलिए अगला सवाल पूछा जा रहा है कि आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने दोस्तों हाल ही में 10 क्रिकेट लेजेंड्स को ऐड किया अपने prestigious ICC hall of fame में। तो आपको बताना है कि कौन से इंडियन को अभी शामिल किया गया, इन 10 में से कौन से इंडियन है। तो ये है दोस्तों वीनू मांकड़, ठीक है। तो वीनू मांकड़ का आपने नाम भले ना सुना हो, लेकिन ये जरूर फोटो देखा होगा, वीडियो देखा होगा, जहां पे कि आर अश्विन इस तरह से आउट कर दे, तो इन इसको बोलते हैं कि Mankad way of getting out, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि बॉलर जब बॉल करने जाता है और बॉल फेंकने से पहले ही अगर बैट्समैन क्रीज के बाहर आ जाए तो क्या करता है, बॉलर उसको आउट कर सकता है, स्टंप कर सकता है। वैसे एक बार वार्निंग भी दिया जाता है, लेकिन वार्निंग देने के बाद भी करता है तो वो आउट कर सकता है। इस तरह से आर अश्विन ने एक दो बार स्टोक्स को और बहुत सारे क्रिकेटर्स को आउट किया है। ये काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल है दोस्तों आउट करना। इसमें बहुत लोग बोलते हैं कि it is not the ethical way to do this, लेकिन इसमें कंट्रोवर्सी है, लेकिन आपको ये एज अ फैक्ट इन्फॉर्मेशन याद रखना है, ठीक है। तो वीनू मांकड़ जैसे देख पा रहे हैं ये काफ़ी पुराने क्रिकेटर हैं, तो इनको ऐड किया गया है। अब कुछ और क्रिकेटर्स को भी ऐड किया गया है, तो काफ़ी सारे तो पुराने नेम है, इसमें से दो नेम्स जो हैं वो आपको शायद सुने होंगे। एक है एंडी फ्लावर जो कि जिम्बाब्वे से खेलते थे, और दूसरे हैं कुमार संगकारा जो कि श्रीलंका से खेलते थे। तो ये तीन क्रिकेटर हैं जिनके नाम आपने अभी सुने, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। तो वैक्सीन पासपोर्ट दोस्तों लॉन्च किया गया है किस कंट्री के द्वारा, ताकि वो अपने जो टूरिज्म बिजनेस ट्रिप्स हैं उनको रीलॉन्च कर सके। तो ये किया गया है जापान के द्वारा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों। तो अभी आपको पता है कि बहुत सारे कंट्रीज़ हैं दोस्तों, अगर आपको वैक्सीनेट नहीं किया गया है तो वो आपको एंट्री नहीं करने दिए देते हैं। तो अब जापान ने स्टार्ट किया कि वो अपने पासपोर्ट पे ही मेंशन कर देगा कि ये बंदा वैक्सीनेटेड है या नहीं है। और ये ऐसा क्यों किया है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो बिजनेस ट्रिप्स हैं और टूरिज्म है उसको फिर से रीलॉन्च किया जा सके, ताकि जापान से लोग बाहर जा कर के ज़्यादा से ज़्यादा बाहर जाएँ और वहाँ पर ट्रिप वगैरह लें, ताकि इससे जापान को भी फ़ायदा होगा और आने वाली कंट्रीज़ को भी फ़ायदा होगा। तो आपको भी पता होगा कि ये किस लिए किया जा रहा है कि कोविड जो है दोस्तों उसका असर है उसके को ख़त्म करने के लिए, ठीक है। अब अगर हम जापान की बात की जाए तो आपको पता ही है कि टोक्यो जो है दोस्तों इसकी कैपिटल है, और इसके जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं जो 2020 में सेलेक्ट हुए थे दोस्तों वो हैं योशिहिदे सुगा, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों कि किस डिजिटल पेमेंट ऐप ने दोस्तों लॉन्च किया है इंडिया का first wallet auto top up feature, ठीक है, आपको ये बताना है। तो ये किया है दोस्तों फ़ोन पे। अब ऐसा नहीं है कि ये फर्स्ट वॉलेट है, लेकिन आप बोल सकते हैं कि ये फर्स्ट यूपीआई बेस्ड वॉलेट है, ठीक है, जिसने कि ये फीचर लॉन्च किया है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे चीज़ें दोस्तों कि ऑटोमेटिक जो है आपके पैसे ऐड हो जाएंगे और आपको बार बार क्या कहते हैं पैसे ऐड नहीं करना पड़ेगा। पैसे ऐड करना क्यों जरूरी हो जाता है कई बार, तो कई बार होता है कि बैंक का सर्वर काम नहीं कर रहा होता है, तो वॉलेट में अगर आपके पैसे हैं तो आप ट्रांजैक्शन स्मूथली कर सकते हैं। अब बात करें हम फ़ोनपे की, तो इसकी स्थापना हुई थी 2015 में और I was one of the first user जो 2015 में ही इसको यूज़ किया था। तभी बहुत सारे ग्लिचेस थे, लेकिन अब सारे ग्लिचेस इन्होंने रिजॉल्व कर दिए और बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है ये। इसकी स्थापना की थी दोस्तों समीर निगम ने, जो कि इसके फाउंडर और सीईओ भी हैं, जिसका हेडक्वार्टर दोस्तों बेंगलोर में है। और एक खास बात है कि इसको कौन ओन करता है, इसको ओन करता है फ्लिपकार्ट, ठीक है, फ्लिपकार्ट ने इसे खरीद रखा है, ठीक है। तो ये बातें हैं, याद रखिएगा। अगला सवाल आता है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने दोस्तों रिसेंटली अपॉइंट किया है करीम खान को अपने न्यू चीफ प्रोसिक्यूटर के तौर पे। तो आपको बताना है कि ये करीम खान जो है वो किस कंट्री से हैं। तो ये हैं दोस्तों ब्रिटेन से, जैसे इनका फोटो है देखें। अब एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको नोट कराना चाहूँगा कि कभी भी आप आईसीजी से कंफ्यूज मत होइएगा, आईसीजे अलग है और इंटरनेशनल क्रिमिनल काउंसिल जो है वो अलग है, दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, क्योंकि मैं खुद कंफ्यूज हो गया था इसमें, ठीक है। तो ये है इसके बारे में। तो क्रिमिनल काउंसिल है, इसके बारे में खास बात ये है इंडिया से रिलेटेड कि इंडिया इसका पार्ट जो है दोस्तों आईसीसी का, जिसको बोल सकते हैं, इसका पार्ट नहीं, आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का इसका पार्ट इंडिया नहीं है, तो ये बात आप याद रखिएगा। अब बात करते हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल काउंसिल कोर्ट की, तो इसका जो दोस्तों हेडक्वार्टर है वो हेग में है। कहाँ पे? हेग, नेदरलैंड्स। अब खास बात ये है ना कि आईसीजे यानी कि international cricket sorry international justice of court जो है दोस्तों, इसका भी हेग नीदरलैंड में ही हेडक्वार्टर है, इसे कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। अब अगले सवाल के ऊपर बढ़ते हैं। यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड 2021 जीता गया है सुमिता मित्रा के द्वारा। तो आपसे पूछा जा रहा है कि किस टेक्नोलॉजी के लिए इन्हें ये अवार्ड मिला है, तो ये मिला है दोस्तों use of nano technology in dentistry, ठीक है। तो इन्होंने दोस्तों नैनो टेक्नोलॉजी को यूज़ करके डेंटिस्ट में एक नया प्रावधान ला दिया। अब पूरे दुनिया भर में लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि फिलिंग्स वगैरह जो होते हैं ना, जो कैविटी हो जाते हैं, तो उसको फिलिंग के लिए इन्होंने नैनो टेक्नोलॉजी का यूज़ किया और काफ़ी ज़्यादा ये एफिशिएंट है और दुनिया भर में इसको यूज़ किया जा रहा है। पोलराइजेशन हाई एक्यूरेसी एक्सपेरिमेंट, जिसको कि शॉर्ट में बोलते हैं PASIPHAE, is an international collaboration collaborative sky surveying project. तो आपको बताना है कि ये जो सर्वे है दोस्तों वो किस पे किया जाएगा, स्टार्स पे, कॉमेट्स, मिल्की वे, एस्टेरॉयड में या मेटेरॉइड्स पे। तो ये किया जाएगा दोस्तों स्टार्स पे, ठीक है। जैसे कि आप इसका फोटो देख पा रहे हैं, इसको शॉर्ट फॉर्म याद रखिएगा पेसिफे, ठीक है। तो ये यहाँ पे किया जा रहा है। अगले सवाल के ऊपर बढ़ते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है दोस्तों हाल ही में जनरल इलेक्शन 2019 एंड एटलास, ठीक है। तो आपको बताना है कि किन में से, इनमें से किन में से जो सबसे lowest number of electors per polling station register किए गए थे, तो ये किए गए थे दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में। अब क्वेश्चन आप अच्छे से समझिएगा, क्या पूछा जा रहा है कि lowest number of electors per polling station, यानी कि पर पोलिंग स्टेशन में सबसे कम, जैसे कि एक पोलिंग स्टेशन मान लीजिए हज़ार है, तो यानी कि हज़ार वोटर्स हैं, तो आपसे ये पूछा रहा है कि सबसे कम किसमें थे, तो ये थे अरुणाचल प्रदेश में। अब दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि तीनों का फोटो है यहाँ पे दोस्तों, chief election commission Sushil Chandra का और जो इलेक्शन कमिश्नर हैं श्री राजीव कुमार और अनूप चंद्र पांडे, ये तीनों हैं दोस्तों। आप जैसा कि देख पा रहे हैं लेकिन सुशील चंद्रा जो है वो बीच में है, यानी कि ईसीआई है, election chief commissioner of India, ठीक है। तो ये तीनों हैं, आपको इनका नाम भी याद रखना, आपसे बार बार ये पूछा जाता है दोस्तों। अब दोस्तों ये एटलास जो हुआ है इसमें कुछ इंसाइट्स मैं दे देता हूँ कि टोटल इकसठ करोड़, ठीक है, इकसठ करोड़ वोटर्स ने दोस्तों वोट डाला था, which is the highest number in the world, सोच सकते हैं आप, ठीक है। अब ये सत्रहवां जनरल इलेक्शन था, ये भी आपको याद रखना है, सेवनटीन जनरल इलेक्शन, ठीक है। और जो दोस्तों कितने पोलिंग स्टेशन लाए गए थे, तो टोटल 10 लाख पोलिंग स्टेशन इंडिया में लगाए गए थे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो पोलिंग स्टेशन कहाँ थे, तो सबसे ज़्यादा जहाँ पे ये उत्तर प्रदेश में थे, तो ये भी आप याद रखिए। ऑब्वियस बात है कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश की है, तो वहाँ पे पोलिंग स्टेशन भी उत्तर प्रदेश का ही होगा।
अगले सवाल के ऊपर बढ़ते हैं। तो बिहार के सीएम दोस्तों उन्होंने हाल ही में लॉन्च किया है मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना, जिसमें कि दोस्तों 10 लाख का लोन प्रोवाइड किया जाता है अनएम्प्लॉयमेंट वुमेन, ठीक है, ताकि वो एक नया बिजनेस स्टार्ट कर कर सके, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि सब्सिडी के तौर पर कितना अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो जिसमें दस लाख रहेगा उसमें कुछ सब्सिडी भी रहेगा। तो इसमें दोस्तों पाँच लाख रुपए की सब्सिडी ही प्रोवाइड कर जाएगा। बहुत अच्छा कदम है। अब देखना पड़ेगा कि कितने अच्छे से यूटिलाइज होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें घपलाबाजी ये होता है कि जो हस्बैंड्स होते हैं वो अपनी वाइफ के नाम पे ले लेते हैं और बिजनेस वो खुद ही करते हैं, ठीक है। तो बिहार के बारे में आपको सब कुछ पता ही होगा, नीतीश कुमार इसके चीफ मिनिस्टर हैं और इसकी जो कैपिटल है वो पटना है। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। घर घर राशन प्रोग्राम लॉन्च किया गया आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, ठीक है, ताकि राशन किट्स प्रोवाइड किया जाए लो इनकम जो भी आईडीएफसी फर्स्ट बैंक कस्टमर्स हैं रूरल लोकेशन में। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कितने रुपए उनको प्रोवाइड किए जाएंगे यहाँ पे एसेंशियल्स को खरीदने के लिए, तो ये किए जाएंगे दोस्तों अट्ठारह सौ रुपये। काफ़ी अच्छा कदम है दोस्तों आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के द्वारा। अब आईडीएफसी फर्स्ट बैंक जो था ना दोस्तों, तो उसका नाम पहले सिर्फ आईडीएफसी बैंक था, ठीक है, अब फर्स्ट जो है उसमें नया ऐड किया गया है। अब आईडीएफसी की बैंक की बात की जाए तो ये हाल ही में खुला हुआ एक बैंक है दोस्तों 2015 में, ठीक है, ज़्यादा पुराना बैंक नहीं है, जो कि मुंबई में इसका दोस्तों मैंने बताया कि ज़्यादातर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के जो हेडक्वार्टर हैं मुंबई में, तो इसका भी मुंबई में ही। अब इसके जो एमडी एंड सीईओ है वो है वी वैद्यनाथन, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट जो याद रखिएगा, वैद्यनाथन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आ रहा है कि हर एक साल 21 जून को इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मनाया जाता है, ठीक है, आपको पता ही होगा। तो आपसे पूछा रहा है कौन सा एडिशन 2021 में मनाया गया। अब दोस्तों इसमें आपको बता दूं कि 2015 में इसकी स्थापना की गई और इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का बहुत बड़ा योगदान है कि उन्होंने इसको लाइमलाइट में लाया और यूएन के द्वारा दोस्तों इसको पूरे वर्ल्ड में अब इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मनाया जाता है। अब इक्कीस जून की खासियत क्या होती है दोस्तों, तो इक्कीस जून जो है माना जाता है कि पूरे साल का सबसे बड़ा दिन होता है, लॉन्गेस्ट डे, ठीक है, लॉन्गेस्ट डे होता है, इसलिए भी इसको कमेमोरेट करने के लिए मनाया जाता है। इसमें बाबा रामदेव का भी बहुत बड़ा योगदान है कि उन्होंने योगा को दोस्तों घर घर पहुंचाया, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब इसका एक इंपॉर्टेंट चीज़ का थीम क्या था, तो इसका थीम था योगा फॉर वेलबींग। हर एक साल दोस्तों क्या कहता है आपका योगा फॉर वेलबींग, हर एक साल कुछ ना कुछ अलग अलग थीम डाला जाता है, तो इस पर था योगा फॉर वेलबींग, तो इसको जरूर से जरूर याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन बढ़ता है कि पंद्रहवें एडिशन ग्लोबल पीस इंडेक्स के मुताबिक इंडिया का एशिया, साउथ एशिया रीजन में रैंक कौन सा है। तो ये दोस्तों साउथ एशिया रीजन का तो आप बता सकते हो कि फिफ्थ है, सोच सकते हैं कि साउथ एशिया में भी इंडिया काफ़ी पीछे है। और अगर बात की जाए तो इसकी क्या ग्लोबल पीस इंडेक्स, तो इसको कौन करता है दोस्तों, institute of economics and peace करते हैं। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों, तो इसका हेडक्वार्टर है आइसलैंड में, ठीक है, आइसलैंड में। और दोस्तों सबसे निचले नंबर पे कौन है, तो सॉरी हेडक्वार्टर नहीं दोस्तों, इसका आइसलैंड नंबर वन रैंक जो मिला है वो आइसलैंड को मिला है। और सबसे नीचे जो है कौन? अफगानिस्तान है, ठीक है, कौन है? अफगानिस्तान सबसे लास्ट है, ठीक है। तो जैसे कि आपको समझ में है ग्लोबल पीस इंडेक्स यानी कि किस कंट्री में कितनी पीस है, तो इंडिया का रैंक जो है दोस्तों बहुत ख़राब है, एक सौ पैंतीसवां रैंक है, आप सोच सकते हैं। बल्कि लेकिन एक अच्छी बात है कि पिछले साल एक सौ सैंतीस था, उससे बढ़कर के हम एक सौ पैंतीस आज हो गए, लेकिन फिर भी आप सोच सकते हैं कि एक सौ तिरानवे कंट्रीज़ में एक सौ पैंतीसवां रैंक पाना कितनी बुरी बात है, बहुत पीछे है ये, ठीक है। अगले सवाल के ऊपर बढ़ते हैं तो आपसे पूछा जा रहा है कि किस कंट्री के सेंट्रल बैंक ने दोस्तों रिजर्व ट्रांसफ़र किया। अपने जो रिजर्व्स होते हैं, आरबीआई जैसे हमारा है, उनके पास अपना रिजर्व होता है, तो किसने सबसे हाईएस्ट रिजर्व दोस्तों अपने परसेंटेज जीडीपी परसेंटेज वाइज जो है वो दिया है अपने गवर्नमेंट को दो हज़ार इक्कीस, बीस इक्कीस में। तो ये है दोस्तों टर्की। टर्की ने सबसे ज़्यादा अमाउंट जो है वो ट्रांसफ़र किया रिजर्व्स के तौर पे अपने गवर्नमेंट को खर्च करने के लिए। और इसमें ख़राब बात यह है कि दूसरे नंबर पे इंडिया भी है। अब ख़राब बात यह है ना दोस्तों कि आप खुद सोचो कि गवर्नमेंट को खुद सेल्फ सस्टेन होना चाहिए कि वो अपने खर्चे निकाल सके, उन्हें किसी और पे निर्भर नहीं होना चाहिए। ऑल दो आरबीआई भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही पार्ट है, लेकिन आरबीआई का खुद अलग से एक फंक्शन होता है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को रखना, तो ये अच्छी बात नहीं है। लेकिन इंडिया जो है सेकंड रैंक पे है और इंडिया की जीडीपी भी बहुत बड़ी है, आप खुद सोच सकते हैं, टर्की से तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, तो उसके परसेंटेज वाइज में अगर इंडिया सेकेंड आ रहा है तो ये इंडिया के लिए काफ़ी बुरी बात है, ठीक है। अब आपसे पूछा जाएगा कि टर्की का जो दोस्तों वो कैपिटल क्या है, तो वो है इस्तानबुल, ठीक है, इस्तानबुल, ठीक है, काफ़ी फेमस सिटी है दोस्तों। और यहाँ की करेंसी क्या है? लीरा, ठीक है, आप बोल सकते हैं टर्केरियन लीरा। अगले सवाल के ऊपर बढ़ते हैं कि इंटरनेशनल डे ऑफ योगा पर ओकेजन पे minister of state for education ने लॉन्च किया NOS diploma course in yogic science, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसमें ओ क्या है, एन आई ओ एस में क्या है। तो एन आई ओ एस का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, national institute of open schooling, ठीक है। तो इसका क्या होगा जाएगा, ओपन जो है फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि minister of state for education कौन है, तो ये हैं दोस्तों संजय धोत्रे। क्या है? संजय धोत्रे, संजय धोत्रे। और आपसे पूछा जाए कि एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, तो वो है रमेश पोखरियाल, ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला सवाल आ रहा है कि अनंत बरुआ का टेन्योर जो है दोस्तों बढ़ा दिया गया है दो साल के लिए, ठीक है, होल टाइम मेंबर के रूप में। तो आपको बताना है, जैसे कि इसको डब्ल्यू टी एम भी बोलते हैं, तो ये किस इंस्टीट्यूशन के लिए बढ़ाया गया या किस इंस्टीट्यूशन पे काम करते हैं, तो ये करते हैं दोस्तों सेबी, यानी कि security and exchange board of India, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे दोस्तों, तो हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसकी स्थापना कहाँ पे हुई थी, उन्नीस सौ बिरानवे में हुई थी, ठीक है। और इनके जो सीईओ हैं दोस्तों कौन है, एमडी सीईओ, तो वो हैं अजय त्यागी, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मुझे लगता है आपको याद ही होगा, क्योंकि सेबी तो आप समझ ही रहे हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है बैंकिंग के लिए, तो इसके सारे आपको इन्फॉर्मेशन याद ही होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं दोस्तों।
तो एक बुक आई है दोस्तों, the nutmeg's curse parables for a planet in crisis. तो आपको बताना है कि ये किसके द्वारा लिखी गई है। तो ये लिखी गई है दोस्तों अमिताभ घोष के द्वारा, जैसे कि आप ये बुक देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई। अमिताभ घोष जो है दोस्तों वो ज्ञानपीठ अवार्डी हैं दोस्तों। ज्ञानपीठ जो है बुक ऑथर्स वगैरह को मिलता है और बेस्ट सेलिंग ऑथर भी रह चुके हैं। चलिए आज का आखिरी सवाल है दोस्तों कि किसको डिफीट करके मैक्स वेस्टैपेन जो है टाइटल जीतते हैं फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स 2021 का। अब ग्रैंड प्रिक्स दो हज़ार इक्कीस यानी ये कि फार्मूला वन एफ वन रेस के लिए दोस्तों ये यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो एफ वन रेस के लिए तो कौन किसको हराया दोस्तों? इन्होंने लुइस हैमिल्टन को हराया। लुइस हैमिल्टन जो है दोस्तों अभी नंबर वन प्लेयर चल रहे थे एफ वन में और काफ़ी लगातार से जीत रहे थे। अब लुइस हैमिल्टन किस गाड़ी को चलाते हैं ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये चलाते हैं दोस्तों मर्सिडीज़ को, यानी ये मर्सिडीज़ की एफ वन रेसिंग में जो मर्सिडीज़ जो होते हैं कंपनीज पार्टिसिपेट करती है और वो अपने ड्राइवर्स को वहाँ पर रखती है। तो हैमिल्टन किसके लिए चलाते हैं? मर्सिडीज़ के लिए। और जो मैक्स वेस्टैपेन है वो किसके लिए चलाते हैं? तो वो चलाते हैं रेड बुल, ठीक है, रेड बुल। अब इनकी, इनका जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था बेल्जियम में, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मेरे हिसाब से जो कि आपको याद रखने चाहिए और आशा करता हूँ कि मोस्टली क्वेश्चन आपको आते हैं क्योंकि ये रिवीजन क्लास है। मैम जो है सुबह को रोज़ सात बजे दोस्तों आपको क्लास लेती है गाइडली पे, ठीक है, आशिमा मैम। तो आशा करता हूँ कि आप रोज़ क्लास को वहाँ पे अच्छे से करते हो, अगर उसी मुताबिक से आप यहाँ पे सारे क्वेश्चन का आंसर देने में सफल रहोगे और जितने भी हमने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन को रिवाइज किया वो भी आप याद रखने में सक्सेसफुल रहोगे। आपको ये सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और कुछ भी सुझाव रहता है तो आप बता सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है शुभम, मैं आपसे अलविदा लेता हूँ।